ब्रॉडवे तो हडे विदेश जान दे सुपने अनु देवेगा अकीकत दी उडान। तो पेलना चाहूंगा इसी चैनल नो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेगा तांकि हर लेटस इंपॉर्ण आपडेट तो हनु दे मिल दे रहें और एक दिन छटे के तकरीबन तो हनु मेरा शो इस चैनल दे मिलता रहूगा तो चैनल नो ज़रूर वाच कर दे रहूगा और मेर त 10th score बहुत ज़्यादा लोग हुंद है, कई बच्चेयां दे graduation extended हुंदी है, यहां graduation दी percentage बहुत कट हुंदी है, इनना बच्चेयां नूँ फाइल लॉन लगे, केडियां चीच जानदा खास त्यान रखना है, अगर तुसी अपना जड़ा वीजा है, उन्हों हासल करना चाहने हो, क्योंकि बहुत बच्चे, 6 band each हुंदे हुए भी, साथे 6 band overall हुंदे हुए भी, even साथे 6 band each हुंदे हुए भी, refusal लेड़न दे है, इनना कच्चिकरां दे करके, सब तो पहलना देते गल करांगे, और स्टार्ट करांगे, प्लस टू स्टूडेंट हो, सो प्लस टू दे स्टूडेंट अगर हो दे, किसे एक सब्जेक्ट दे नंबर कट है, तो उन्हों कोशिश करनी चाहिए, कि जेड़ा भी कोर्स सो सलेक्ट कर रहा है, अग्गे जान वास्ते, कैनिड़ा जान वास्ते, तो ओ कोर्स लवे, जीदे वेचो ओ से सब्जेक्ट दी रिक्वार्मेंट ना होए, फॉर एक्जेम्पल, तुसी नॉन मेडिकल स्टूडेंट हो, तो अग्डे को कमिस्टरी दा स्कोर वीक है, तो तुसी कोर्स लेले आ आईटी दा, जीदे चेक्मिस्टरी दी रिक्वार्मेंट ना दे वरब्र है, तो प्रभवेलिटी ओफ गेटिंग वीजा बिकाम्स हाइर, सेम अगर तो हड़े फिजिक्स चकाट है, तुसी कोर्स लेले आई मेडिकल लेबाटरी दा, या तुसी लेले हा हेल्थ हाईजीन दा, तो फिर तो हड़े उत्रों जीडे चांसी से हो काट फर्क पेंदा, उससे माक्स दा, जीडे माक्स काटने, बट मैथ नो उत्ते बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंस है, जो जे तो हड़े कोल मैथ सीगा प्लस टू दे विच, तो दोस्तो मैथ अगर तो हड़े नंबर काट है, तो बहुत जाधी प्रॉब्लम होन दी है, अगर तुसी रेलेवेंट कोर्स जान दी कोशिश करते हूं, चाहे आई टी जान दी कोशिश करते हूं, मेटरिकल लबाटरी जान दी कोशिश करते हूं, हल्थ साइंस जान दी कोशिश करते हूं, इद्दा दे बच्चेन दो की करना चाहे दे, इद्दा दे बच्चेन दी स्पेशल चीज आया, कि उनन दो ओ कोर्स लेने चाहे दे, जिनना दी पढ़ाई प्लस टू तक नहीं हुन दी, सो इद्दा दे कड़े कोर्सिस ने, इद्दा दे कोर्सिस बहुत हुन दे ने, जिनना मीडिया, फिलम मेकिंग, वीडियो ग्राफी, ठीक है जी, फिर एनिमेशन, फिर उस तो बाद अपने हॉस्पिटालिटी मेनेश्मेंट, सोशल केर वर्कर, इद्दा दे बहुत सारे कोर्स हुन दे है, जिनना दी प्लस टू तक इंडिया चपड़ाई नहीं हुन दी, सो इद्दा दा कोर्स लगो, जिदे छ फिर तो हड़े उसारी पड़ाई तो हनों अफेक्ट ना करे, सो इनना चीज़ां दा त्यान समय दारी तो हड़े कंसल्टेंट को या तो हड़े कोर्स ज़रूर हुनी चाहिए अगर तुसी कैनड़ा जाना दी सोच रहे हैं, जे तो हड़े दसमी क्लास दे नंबर बहुत काट सी, तो हड़े दसमी इननों तुसी नाम ही लगाओगे, नारत ताम ही चलता है, कोई फरक नहीं पहिनता, तो हड़े वीजा दे, तो एक्स्टेंशन जड़ी तुसी कीती है, क्यों कीती है, तुसी मेडिकल यानी फिट सी, यहां कोई फैमिली सिनारियो सी, यहां तो हड़े, वो स्वरी तुसी फेल क्यों होए, तो हड़े, तो हड़े, तो हड़े, तो हड़े, तो हड़े, तो हड़े, कोर्स रेलेवेंसी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर दे है, सो कोशिश कर दे हो, होना केसी दे वेच, कॉलेज और कोर्स या या यूनिवरस्टी, तिन्नों चीज जो भी लेने हो, वो वदिया लेना है, कट्या नहीं लेना, कई बच्चेया निबर होंदे हो, कॉलेज भी माड़ा चक लेन दे, चलो यार प्राइवेट कॉलेज जे ट् रखे चलना है, यूके दे वेच, अजकल स्टडी वीजा बहुत खुमारते है, बहुत जादा सक्सेस रेट भी मिलके आ रहे है, और बहुत सारे बच्चा नों वर्क परमिट नों लेके कन्फूजन रहें दी है, या सेटलमेंट नों लेके रहें दी है, सो एक रस्ता में त सदे पंच बेंड़ा तो डिरेक्ट एक्तो वर्क परमिट लेके जा सकते हैं, यूके लिए कोछ लिम्टेड सीट से सदे को अवेलेबल है, जिदे लिए तुसी कॉंटक्ट कर सकते हैं, पंच साल दा जॉब एग्रिमेंट होगा, जॉब नाल होएगी और तुसी सिदा स्टूडेंट इस दा बेस्ट वे एक्तो तुसी स्टूडेंट जानने हो, यूके दी जड़ी शॉट अकूपेशन दी लिस्ट है, वो बहुत स्पीड नालवाद रही है, पिछले कुछ दे रातों, बहुत सारे काम तंदे जड़े ने या परफेशन ने इतना दे जड़े हुई औकुपेशन लिस्ट चाहरेने क्योंकि होद्व लोग नहीं मिलरे मैंपावर नहीं मिलरे। यू पिछले दिन हास्पेटेलिटी मैनेश्मेंट दीच्पाया गया वेब डिवेलमेंट नो एदेच पाया गया हूम केर नो एदेवेच पाया गया और वाले दिना चुहोर बहुत सरी हैं ट्रेड्स है जड़ियां एदेवेच ओन गया सो अगर तुसी आज अलिजेबल हो ग्रेजवेट हो प्लस टू हो तो यूके नो कदी भी इगनोर ना करो क्योंकि हून जानवाडे बच्चेयां दी जड़ी प्रोबैलिटी टू गेट सेटलमेंट गेट पी आर बहुत हाई है शर्त है तो हड़िया अपनी ग्रेजवेशन कंप्लीट होनी चाहिए दिया और अच्छे तरीके ना कंप्लीट करो ता तुसी अराम नाल अपने वीजा सेक्योर कर सकते हो तो बे फिकर होके यूके लिए अपलाई करो विदाउट बेस्टिंग टाइम विदाउट आल से कंट्री तो हनो आज दी डेट चे बला रही है विद फैमिली तुसी ऐस कंट्री चे जा सकते हो होर तुसी इस तो बद इस कंट्री तो की लब देऊ इनना सौखा और इनना सरल उनने वीजा दा परसेस सिस्टम बनाया होया है कि सक्सेसरेट तकरीबन तकरीबन हंडर्ड परसेंट लीगली का नहीं चाहिदा पर हंडर्ड परसेंट ही साड़ा पिछले तो चल रहे है सो ऐस चीजनों इग्नोर ना करो एंड ट्राइट तो ग्रैब दिस अपर्चुनिटी थर्ड ली अपा गल कर देया उस्ट्रेलिया वाल स्टूडेंट्स ली प्राबर है सो वाइड करो ना नू और ग्रेजुएशन या मास्टर्स प्रोग्राम ली जाओ दोनों ग्रेजुएशन और मास्टर्स तो हनो युनिवोस्टी चीज भी मिल सकते है कॉलेजीश चीज भी मिल सकते है जे तो हड़ा बजट काट है बट जाओ इना प्रोग्राम से विच जैन्वन डॉक्मेंटेशन दे नाड जाओ और सही कंसलिटर्ड ना जाओ कोई भी फेक डॉक्मेंट लाओंगे तो हड़े ली कई रस्ते बांध हो जणगे आना होवे कालों कोई बहन लगजे और तुसी यूके जान जोगे भी न रहो सो जे तो हड़ा प्रफाइल आज किसे गलो अस्ट्रेलिया लिए लिजेबल नहीं का तो जिद्धा मैं दस्या कि यूके बेस्ट प्लेस है तुसी उत्ते भी बेफिकर होके जा सकते हो बट सही तरीके न जाओ अस्ट्रेलिया अमबैसी बहुत क्लोज ली प्रफाइल से उत्ते काम कर रहे है और डिडड़ दो-दो महीने रिजल्ट आउंच लाग रहे है तक्रीबन तो हड़े वर्क एक्स दे डॉकुमेंट है चाहे तो हड़े अकैडेमिक काम कर रहे हूं ब्रॉडवे ना कर रहे है तो बिल्कुल बेफिकर होके अप्लाई कर सकते हो जैनुवन तरीके दी गाइडेंस और वर्किंग सड़ी अप्लिकेशन से रहें दी है बाकी चैनल में सब्सक्राइब करके रखो कोशन डाउट्स को अपने प्रफाइल नो लेके है गया तो ब्रॉडवे दी टीम ने कंटेक्ट कर साथ है थाइंक यू